पर डिच देब्ट तो से लेक्रे perhaps अमांत पहले को छोँर आया है अब तो छोँर कर दो मैं जब झाये अभी तो दिखछ लो है मन्ध में आई डिए तो दस महीने यूस किया है यूस तो डेट तो वह लिखिया है ना पहले भी अपन एच फर्वरी तो फरीज रहते हो रहे हैं दिसम्मर को बेच रहते हैं तब मन्ध तो अब दे हैं तो डिफ्रेंज क्यो है क्योंकि आपको बता है किसी मन्ध में तीन दिन होते हैं किसी में कर तीन दिन होते हैं और फर्वरी में तभी अठाइस दिन होते हैं फर्वरी में तभी अठाइस दिन होते हैं हमें सब किसी मन्ध में तीन होते हैं किसी में तो तीन दिन होते हैं तो यहां पर दिन मता रहा है आपको सेलिंग प्राइस होती है, जितने में आप इस संपत्थी को बेचेंगे, अपने इस पो फरींती हो, पिछा तरह जार में, इस से यूज चलिए हो, कितने दिन, तीन सो तीन दिन, मतलब पूरे दस महीने, यूज किया, दस महीने के अपने इसको बेच रहे हो, बेचने से पहले आप इस पर डेप ला जाएगे, अब डेप लाने के बाद, ये संपत्थी कितने में जाना चाहिए, ये संपत्थी आपको कितने में बेचना, उसके लिए आप एकवल लाते हैं, तोस्ट प्राइस चा सेल अड्रेस नहीं है, माइनस तर देना, यूज दे डेप, जितने दि इससा यूज किया है, उतने दिन का डेप, एंटर करेंगे, तो यहाँ पर सेलिंग प्राइस आजाए, कितने में जाना चाहिए, इतने इमांग, फिर यहाँ पर आप लिखते हैं, नेट सेलिंग प्राइस, यहाँ पर आप लिखेंगे, नेट सेलिंग प्राइस, अब नेट ऺापने समपथ्टि json शेयन देजेशनों देजिए लेखिए जो सामन्क्राटी ऐसे सामनेवाथ परसन आपसे संपथ्टि पर्ष्छ रणा है वह कć सुर्षिंट मैं थाम आपने सम्पथ्टि आपसे छिस्टि-फायफ थााउजेंड आउग मैं कितने में ले रहा है गोपस इतने में लेकिन जा कितने में रहेगी पेसे हजार अब आप यहां पे लिखाल लेते हूं profit and loss आप तो इस पर profit हो रहा है कि लोज हो रहा है उसके लिए आप इत्वर लाएखें net selling price चाए sell address माइनस चर जाएंगी selling price PENT goray यहां पर profit and loss आजाए क्या हो रहा है इसके लिए लोस केसे बता चला किकी । अजर है समपत्ति 65 जाएज़े 17,000 में जा रही है तब यहां पर क्या हो रहा है profit हो जी माइनस में आ रहा है तो लोस में आ रहा है तो profit हो रहा है अब इतने में आउट हो तो पहले फूशुशू नाया गाए। अब इतने में फेड आउट हो तो पहले कुछ देलें जाए। देहू, आजर ये फ्ट वर डेसीनल जी पात गालनी है। अभी यहां पर के लिठा हुआ, 1698. लिखा, पॉइंट की बार के आगे, 63 लेहिन जैसे ही आप में आउसे डिक्रिफ रेसिमाल पी लिख करेंगे लेहिन आपने अभी इस पे यह था 63 3 को अटाया, क्या 6 में तो ही चेंज इस हुआ? नहीं हो, फिरसे आप इसे डिक्रिफ करेंगे, 8 की यह पे 9 हो जाए यह था चेंज इस नहीं हो, नहीं हो, क्यों नहीं हो, डेसिमल के बात की जो आपनी वैल्यू रहती है अजर वो 5 या 5 से बड़ी वैल्यू होती है, तो वो राउंड अप तरके उसे 1 में तनवर्त तर देता है वो 5 से बड़ी होने पर, लेकिन अजर 5 से चोटी है उसने वैल्यू रही है, अजर 5 से बड़ी है वो राउंड अप तरके उसे 1 में तनवर्त तर लेगा अजर यहां पर भिल्खा हुआ था अजर यहां पर देता है उसे laughing होगे निखने है और जब आप उसमें अटी करेंगे, तो आपने additional value नही only और यह रेए ओर आपने additional value नहीं राज़ी है ठब उसे amount आप उसमें अतना amount पर देखने को मिलेगा यहां तो आप इसे पूरी ज़िए से हटा देखी, यहां तो आप जो आप पोईंट की बाद मों आपर लेहां, अजर 5 या 5 से बढ़ी है, तब आपने वो आपने लिखां तो बिल्चिजां तो बिल्च है, ति 5 या 5 से बढ़ी होने पी राउंड ड़िए भाने में ले लेता ह इससे चाहिए, यहां तो आप उसे कोई इसी इमे वेलु देसी मल्शी बाद यहां तो नहीं तो अपने परसंट में तो परसंट में दिया तो उसमें अपने यह सम नहीं लिखा दो ≠ % डवया कि अपने अपहों इस पेनग समिखिए अब पर्संट शाववाय नहीं समपत्य पर्साओ कि इस समृत्य सेवाद्य यह संब आपकॲेतरई, ale i.e 10 अपना है, 1 जोकर नहीं दिवाद्य किये अपना decide राना सेवाय समफिए यह समक्टिय पर्सें में कितने पर्सेंट 1 सा Divide करेंगे आप Garinhoень याप Sachen Guarantee Warranty Enter करेंगे तो यहाँ पये % सbilir 30% अब जो आपने hunchar के depth निसाल अजर आप कोذろ परसेंट था निसाल होगा दो आपके इसवाल आते मिन Dep में मुदीप्लाइश हर देना % यह अहूंत है ECTU आराय से, जारंडी गॉरंडी के साब से निसाल या परसंट के साब से, अमूंट से माई है, डिफ्रेंस इतना है, जारंडी गॉरंडी के साब से निसालते हैं, तो डिवाइब करते हैं, परसंट के साब से निसालते हैं, तो मल्टिप्लाइब करते हैं, तो अब इतने में सोई आपने आपर यह चम्बनी ओपन चीज़ अपन क्या पर्चेश तरहां पन्यर फंचाटी का फरीदने से लगे बैचने करे उसे पर हिराथ लाने के बाद आपको उस पर 4 एंटरी करना लेती है सबसे सास्टे एंट्रि होती है उसपर जाओ beef लिए złुट परचिस करने घुन्डब कर अजच थे जद्रें और टेबुल उधार हैं उधार है तो यम जश क्या है समपथी अजर शमपक्ती नजच है तो पैमेंट भॉच्चर उधार है ठीकिए अब अभी यह बताएगी है यहाँ पर debit और credit आ रहा है इसे buy or two में अन्वर्केशन रहा है अब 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 यहाँ पर आपके अब्सक्राइगे अब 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 इसमें फनीचर नहीं बना होता है तो आप सो अल्टे प्लस सी से बनाना है और furniture तो आप under में डालें ही तो इसके assets चीए? furniture account कितने में खरीज रहे हैं अपन इसे? cost price इतनी है? 75,000 amount कितना डाल देगी? 75,000 अब 2 में क्या जाएगा? cash नगत sympathy 2 में क्या जाएगा? cash enter circuit save चाह लेगी अपना? अब आपको इसके डेग लाएगा ना संपत्ती ठरिक लिए बेजने से पहले इसके डेग लाएगा डेप की एंट्री आप करते F7 से general voucher